अब यह हमारे यहां पर गटबंधन पूजा हो रही है क्या होती है गटबंधन पूजा आपको बता दू पहले तो हमारे यहां एक रिचुल होता है जिस दिन घर में नई दूलन आती है उसी शाम में होती है गटबंधन पूजा और बहुत सारी चीजे होती है तो इस पूरे व्लॉग के अंदर में गटबंदन का पूरा व्लॉग शेयर करने वाली हूँ तो मैंने अभी जस्ट एक व्लॉग इंड किया है जिसका कुछ ट्रॉली से ठाइटल या पर टाइटल आपने देखा होगा तो उसके बाद अभी आज ही के दिन होना था गटबंदन क्योंकि आज ही चाची जी आई है गर पे तो अभी गटबंदन हो रहा है जिसने जिसने गटबंदन नहीं देखा है नहीं जाना है कि कैसी होता है भी हमाज तरफ तो भाई होता है ये भी रिच्वल्स है कुछ की जब दूलन आती है तो शाम को ये रशम होती है तो चली दिखाते हैं आपको कुछ क्लिप्स कट बंदन की इनको देखने से पहले आपको बता दूँ कि ये है मेरी चाची बहुत जदा सर्मीली है ये ये भी मेरे चाची और चाचा है और ये मेरे बहुत ही फेवरेट वाले ही चाचू है उन्ही चाचो के साथ आचुकी है मेरी दूसरी चाची बट इनकी वाइफ वो है जो इसके पहले वाले डान्स में थी अब चाचो के साथ मेरी मम्मी और चाची दोनों लोग डान्स कर रहे है अब चाचा है कि अगर के फंक्शन में अगर मेरी बुवा जना है ना तो फंक्शन में लगते नहीं कोई फंक्शन है तो यह मेरी सबसे छोटी बुवा यहां पर गाईज दिया जा रहा है प्रशाज जो कि लड़की के घर से आता है शायद ऐसा ही कुछ है वो सब में किया जाता है डिस्टिब्यू और हमें मिल चुका है दक्शिना देख सकते हैं आप पूरे-पूरे 10 रुपाय की नोट गांदी जी आप यहां पे ना दूलन को गाने को बोला जाता है वो सब चीजे हो रहे हैं देख सकते हैं आप मम्मी और सारी चाचियां यहां पे और आप गाएगी दूलन गाना क्या कर रहे हो तुम बेभी what are you doing यह जो लड़की है बहुत शतान है मेरी बुगा की लड़की है कौन सी बुगा की लड़की है उनसे आपको मिलवाती हूं आगे आपको खराब हो यह बैठी हूई यह नए दूलन जोगी भी गाना काने वाली मेरी चाचीय जी और उनके साथ में बैठी हूई यह बुगा जिन से मैंने का अभी आगे मिलवाती हूं न वही वाली बुगा है यह यहां पर दूबारा एंडर्यूस करवाद हूं पिंक साड़ी में मम्मी है और उनके अगल बगल जितने लोगें से मेरी चाचीय और बस एक आगे यलो सूट में मेरी मौसी जी है तायल सनके दी रहे न वरी का दरांग के लिशाह में मेरा न वरी तारंग के लागे रहे दाली कूटल अब न बहुत हो दौटल है और भी और रहे उनके लागे अबन सपूपापा दाटो मान सब ने किया बहुत इंजुआ है काफी अच्छा लगा तो अभी तुरी तिरे राम करेंगे और साइधी व्लॉग को में कलका एंड करूंगी अब सैली का गला ठीक हो गया है बैठा हुआ था अपने पिछले व्लॉक्स में देखा था तो अब मेरा गला बैठ रहा है आवाज बहुत जड़ा मोटी हो रही है आवाज बिल्कुल बदल चुकी और सैली तुम बोलो कुछ मेरी एकदम साही हो गई है बस एकदम साही नहीं हुए लेकिन फिवी 90% ठीक हो गई है और मेरी 90% खराब हो गई है पर हम सभी बैठे हुए है और यहां पर धूप है बहुत अच्छा लग रहा है जुही का एक्जाम 27 को तो वो प्रिपेरेशन कर रही है अपने एक्जाम की पूरा बड़ी है खाने की विवस्ता हो चुकी है एक तरफ है सबजी चावल ट्रे में यहां पर चावल पूरी रखी हुई है और यहां में मैगी जिसमें पड़ी हुई है चिप्स और यहां में बिट्टू का खाना अलग से देख सकते हैं आप तो इस तरह से कुछ खाया जा रहा है खाना बड़ी बुवा इस गोईंग जा रही है देदे सबके सब जा रहे हैं जोई भी जाने वाली है आज बुवा जा रही है हमारी सुमी तुम नहीं जाओगे सच में नो ओके तो गाइस मैं आपको दिखाऊ में कहा बैठी हूं कुछी तो ड़ा कामरा दूर लेके जो तो जरह और दूर जैसे सब दिखे पूरा नीचे तक इस सिवाह जीदी इस पर बैठके अपने आपको बहुत सुपीर समझ रही है अब इस व्लॉग को यहीं पर एंड करने चल रही हूं आई होप आप सभी को यह व्लॉग जो था बहुत अच्छा लगा होगा और अभी पर कहीं जा रही हूं उसका व्लॉग आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा तो यहां पर जिस वीडियो की बात कर रही हूं वीडियो आ चुकी है मेरे इंचान भर्दत के ऐसा कुछ थम्मेग होगा अपने आप चाहँ कर सकते हूं